ब्लैक होल साउंड नासा ने ब्लैक होल की आवाज जारी की है नासा की ओर से लिखा गया कि हम अभी तक मान रहे थे कि अंतरिक्ष खाली है इस वजह से कोई आवाज सुनाई नहीं देती लेकिन एक क्लस्टर में मौजूद गैसों के जरिये ब्लैक होल की साउंड को पकड़ा गया है हमारा अंतरिक्ष रहसियों से भरा हुआ है लेकिन फिर भी ये पूरी तरह खाली है अंतरिक्ष के खाली होने के कारण वहां कोई आवाज सुनाई नहीं देती है खाली अंतरिक्ष में ध्वनी तरंगे आगे नहीं बढ़ पाती है हालांकि कई जगहों पर अंतरिक्ष में गैसे हैं जिनके कारण ध्वनी तरंग ट्रैवेल कर सकती है नासा ने अब हाल ही में पसियस आकाश गंगा समूह के केंद्र में एक विशाल ब्लैक होल की ध्वनी को खोजा है नासा ने अब इस ब्लैक होल का साउंड जारी किया है 250 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर इस क्लेस्टर में गैस और प्लाजमा के जरिये बढ़ने वाली वास्तविक ध्वनी तरंगों को खोजा गया है नासा ने ट्वीट में लिखा ये धारना गलत है कि अंतरिक्ष में कोई ध्वनी नहीं है क्योंकि आकाश गंगा खाली है जिससे ध्वनी तरंगों को यातरा करने का कोई रास्ता नहीं मिलता एक गेलक्सी कलस्टर में इतनी गैस है कि हमने वास्तविक ध्वनी को पकड़ लिया है यहां एक ब्लैक होल की एम्प्लिफाइड और अन्य डेटा के साथ मिक्स करके बनाई गई ध्वनी है यह आवाज एक कमपन है जो सुनने में बेहत डरावनी है हालांकि कुछ लोगों को इसमें ओम्प्लिफाइड और अन्य यूजर ने लिखा कि विग्यान हिंदू रिशियों से पीछे है विग्यान ने आज जो खोजा है वो बहुत पहले रिशियों ने खोज लिया था वहीं एक अन्य यूजर ने लिखा कि ओम शाश्वत ध्वनी है वो ब्रमहांड में हर जगह मौजूद है कैसे मिली ध्वनी साल 2003 में ब्लैक होल को पहली बार ध्वनी से जोड़ा गया था और अध्यान के मामले के रूप में इस्तेमाल किया गया था तब वेग्यानिकों ने पाया था कि ब्लैक होल से पैदा होने वाला दबाव कलस्टर की गर्म गैस में तरंग पैदा करता है हालांकि ये आवाज इतनी कम थी कि इनसानों को सुनाई नहीं देगी खगोलिय डेटा का सोनिफिकेशन करके वेग्यानिकों ने इसे बदल दिया ताकि ब्लैक होल की आवाज मनुश्यों को सुनाई दे सके